बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो जी आज मैं बड़े दिनों के बाद एक नया व्लॉग लेकर आ ही गई हूँ और जिस स्पीड से मैं व्लॉग्स डाल रही हूँ तो मैनू लगता है जितने मेरे थोड़े बहुत सब्सक्राइबर्स हैं उन्हें भी नस जाना है। तो नहीं जी, अब भागेगा नहीं प्लीज़, अब मैं इंशाल्लाह डाला करूँगी। Actually you know I have two kids, अल्हम्दुलिल्लाह घर है, तो थोड़ा सा मुश्किल होता है मेरे लिए ये वॉइस ओवर करना। मैं वीडियोस बना तो बहुत सारी लेती हूँ, लेकिन उसे एडिट करना और उसमें वॉइस ओवर करना ये मेरे लिए थोड़ा सा टफ़ हो जाता है। अक्सर मुझे टाइम मिलता है, लेकिन बच्चे you know मेरे पास होते हैं तो उनके you know चैं चैं पैं पैं ये चीज़ें होती हैं, तो मैं उन्हें फिर कितने करा। तो खैर आज तो मुझे थोड़ा टाइम मिल गया, बच्चे बहुत टाइम से सो गए हैं और आज मैं बैठ के वॉइस ओवर कर रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली। तो ये है जी मेरे बेटे का, कबीर का बर्थडे का व्लॉग। एक दिन पहले मैंने ये शूट किया था, आ, मतलब मैं कुछ चीज़ें प्रेप प्रिपरेशंस करके रख रही थी और मेरे बेटे का थर्ड बर्थडे है माशाल्लाह, वो तीन साल का हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। और एक दिन पहले ही मैंने चिकन को मैरिनेट करके रखा था। शान का मैंने टिक्का मसाला इस पर लगाया था। ये चिकन बोनलेस है और ब्रेस्ट के पीसेस हैं, तो ये दो पीसेस थे और इन पे मैंने शान का टिक्का मसाला लगा के मैरिनेट किया और फिर फिर उसे नेक्स्ट डे पका लिया। पका के उसे ऐसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया और फिर यहाँ पर ये चार अंडे मैंने बॉयल करके उन्हें मैश कर लिया। उसमें मेयोनीज़ मैंने ऐड किया, थोड़ी सी काली मिर्ची और नमक, और उसे मैंने अच्छे तरीके से ऐसे मैश कर लिया। और मैं ये सैंडविचेस बना रही हूँ, कुछ पे मैं कुछ में मैं चिकन और चीज़ डाल दूँगी और कुछ में मैं एग मेयोस और एग आप बॉयल करके उसमें मेयोनीज़ ऐड करना है। और एक बेल पेपर और एक कैरेट मैंने उसमें छोटे छोटे कट करके चॉप करके वो भी डाल दी थी और बीच में सॉल्ट एंड पेपर ऐड किया था। तो ये मैं देखें मैंने ये मेयोनीज़ इसमें डाली थी। चार अंडे बॉयल किए, उन्हें मैंने छीला और उन्हें ऐसे हल्का सा मैश कर। और ये ब्रेड के जो स्लाइसेस कट किए इन्हें मैं बाद में माइक्रोवेव में अच्छे तरीके से सुखा के इन्हें ब्रेड क्रम्स बना के रख लूँगी इंशाल्लाह। और वाइट ब्रेड है, वाइट ब्रेड के स्लाइसेस के मैंने साइड्स कट कर दिए थे क्योंकि बच्चों को अच्छा नहीं लगता, बीच वाली ब्रेड थोड़ी सॉफ्ट होती है ज़्यादा। और उसके ऊपर फिर मैंने थोड़ा थोड़ा बटर ऐड कर लिया कि चलो बच्चे खाएंगे तो उनकी हेल्थ अच्छी रहे। तो ये मैंने एग ऊपर लगा दिया है, ऊपर मैंने इसे स्प्रेड कर दिया है आधी सैंडविचेस पर और दूसरा स्लाइस मैंने इसके ऊपर रख दिया। वेरी वेरी इजी, बड़ा आसान है। और कुछ ब्रेड के स्लाइसेस पर मैंने ऐसे वो चिकन डाली और उसके ऊपर मैंने चीज़ के स्लाइसेस रख दिए। और अब मैं इसे हल्का सा बस ऐसे फ्राइंग पैन है मेरे पास ग्रिल वाला, उसके ऊपर थोड़ा गर्म कर लूँगी ताकि चीज़ मेल्ट हो जाए, पिघल जाए और उसके साथ ये अटैच हो जाए चिकन सारी जो है स्लाइस स्लाइसेस जो हैं ब्रेड के उनके साथ चिपक जाए हर चीज़, you know नहीं तो वो फिलिंग बाहर निकल रही थी तो थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था। लेकिन मैंने पहली दफ़ा ही ट्राई किए, इससे पहले मैंने एक दफ़ा बनाए थे Egg Mayo sandwiches, वो तो बहुत आसानी से बन जाते हैं, लेकिन चिकन वाले मैंने पहली दफ़ा बनाए। तो खैर ये देखें ग्रिल वाला फ्राइंग पैन है, इसके ऊपर मैंने रखा और बस हल्की सी आंच पर मैंने इसे थोड़ी देर पकाया और चीज़ बिल्कुल मेल्ट होगी तो अंदर चिकन उसके साथ चिपक गई, चीज़ के साथ ब्रेड स्लाइसेस के साथ ना।
तो बड़े अच्छे मज़ेदार से बन गए थे। तो ये मेरे सैंडविचेस तो हमारे रेडी हो चुके हैं। और दूसरी साइड पर मैंने बनाया था Russian salad, उसके लिए मैंने सारी वेजिटेबल्स बॉयल कर ली थी। उसमें मैंने डाले थे तीन पोटैटोज़, आलू मैंने बॉयल कर लिए, आलू वाले पानी में मैंने नमक भी डाल दिया था। और इधर गाजर है, तीन कैरेट को आ, मैंने छील लिया है अच्छे तरीके से, धोया पहले फिर उन्हें छीला और साथ में मैंने मटर डाल दिए और इसे मैंने अच्छे तरीके से गला लिया है, पका लिया है इसको और ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गए थे।
तो रशियन
और अब salad में आप कुछ भी वैरायटी डाल सकते हैं अपनी पसंद की। इसमें मैंने बंद गोभी डाली थी, सेब डाले थे, पीच थे, आड़ू और जो कैन होता है जिसमें कॉकटेल आता है, फ्रूट कॉकटेल, वो मैंने पूरा डाला था इसके अंदर। मैक्रोनी आप बॉयल करके ऐड करें तो बहुत मज़े का बनता है। आप अपनी मर्ज़ी से फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स कट करके डाल सकते हैं। ये देखें, ये कैन वाले मैंने यूज़ किए थे, स्वीट कॉर्न है ये तो you know बिल्कुल गला हुआ होता है। और पाइनएप्पल था, मैंगोज़, मैंगोज़ के अलावा पाइनएप्पल आपने लाजमी डालने हैं, पाइनएप्पल से ही Russian salad का अच्छा टेस्ट आता है। और अब हम इसका सॉस रेडी करते हैं। तो इसके लिए मायोनीज़ है और मिल्क पैक की दो पैकेट मैंने यूज़ किए क्रीम के। बहुत मज़े का बनता है ये। तो एक बड़ा सा बॉल लेंगे, उसके अंदर हम डाल देंगे मेयोनीज़। काफ़ी सारी मैंने दो कप भर के मेयोनीज़ ऐड की इसके अंदर। उसमें मैंने शुगर डाल दी और ब्लैक पेपर एंड सॉल्ट। तो ये सिर्फ तीन चीज़ें डलती हैं, तीन इंग्रेडिएंट उसके अंदर। फिर मैंने क्रीम शामिल की, ऐड की और सारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स ऐड कर लिए, उसे अच्छे से मिक्स कर लिया और मज़ेदार सा हमारा Russian salad रेडी हो गया।
क्रीम।
उसे मैंने फ्रिज में रख दिया। हिला लें। और ये है जी फाइनल लुक टेबल की। <laughs> ये सैंडविचेस हैं, इसके ऊपर मैंने स्वान रैप लगा दिया था, बड़े मज़े के बने थे, बहुत इजी है। और Russian salad में भी वही वही बस सॉस होता है, उसके अंदर आप सारा कुछ ऐड कर दें, उसे हिला लें। और ये मैंने salad भी रेडी किया था और बाकी खाना हमने बाहर से मंगवाया था, वो मैं आपके साथ बर्थडे वाला व्लॉग शेयर करूँगी इंशाल्लाह, उसमें दिखाऊंगी कि हमने बाहर से क्या क्या खाना मंगवाया था। ये तीन चीज़ें मैंने घर पे बनाई थी। सलाद कट कर लिया था, एक Russian salad बनाया था। Russian salad के ऊपर आप फिर बादाम क्रश करके तो वो भी ऊपर से ऐड कर लिया कर, कर लीजिएगा, बहुत मज़े का बनेगा इंशाल्लाह। और बहुत ही आसान है। ये जी मेरे बेटे का थर्ड बर्थडे है और वन भी ले आए थे हम, क्योंकि मेरा दूसरा बेटा एक साल का है माशाल्लाह, तो उसके लिए हम नंबर वन वाला गुब्बारा ले आए थे। और हमने घर पे बारबेक्यू भी किया था और बाहर से खाना मंगवाया था, बिरयानी मंगाई थी और रायता और ये चीज़ें जो थोड़ी बहुत बाहर की थी और बाकी घर का भी था थोड़ा सा। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा बर्थडे हो गया। और अब मैं नेक्स्ट व्लॉग वो वाला शेयर करूँगी। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।